आप देख रहे हैं कर्तफ एवम निष्ठा का बयान, साहित्य और संस्कृती का बयान दलिच साहित्य की आवाज बयान टीवी आजादी पानी के लिए हम लोगों को बहुत संगरश करना पड़ा कितने लोगों को अपनी जाने गवानी पड़ी कितने सैनी किसके लिए शहीद हो गए ये सब बाते सुनकर शायद हम तो एक दो दिन में भूल जाते हैं लेकिन उन शहीदों के घरवालों पर क्या बीटती है उसका हम लोग अंदाजा भी नहीं लगा सकते एक ऐसी ही कहानी गीत के माध्यम से मैं आपकी सामने प्रस्तुत करना चाती हूँ जिसमें किसी वेक्ती के मरने की खबर तो उसके घर तक पहुँच चुकी है लेकिन उसके बेटे को अभी तक नहीं पता कि मेरे पिता आप कभी वापिस नहीं आएंगे मेरी आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज मेरी शब्दों पर ध्यान दे भावों पर ध्यान दे एक आठ साल का बेटा जिसके पिता शहीद हो गए है वेह नहीं जानता कि उसके पिता वापिस लोटकर कभी नहीं आएंगे वेह अपनी मा से बार-बार प्रशिन करता है बार-बार पूशता है और उसकी मा मोन सब्द आंगन में बैठी हुई है यह शहीदों के लिए शहीदों की वंदना के लिए मेरा एक गीत है और मेरा मन है आप सभी मेरे साथ इस गीत में सम्मीलित हूँ चारो तरफ उजाला और अंधेरी रात थी जब वो हुआ शहीद उन दिनों की बात थी आंगन में बैठा बेटा मा से पूछे बार-बार दीपावली पे क्यों ना आए पापाव की बार बेटा यह नहीं जानता कि उसके पिताव लोटकर वापिस कभी नहीं आएंगे दो तीन दिन से वे लगतार अपनी मा की स्तिती को देख रहा है और सुनिएगा बेटा अपनी मा से क्या कहता है मा क्यों ना तूने आज भी बिंदिया लगाई है मा क्यों ना तूने आज भी बिंदिया लगाई है हैं दोनों हात खाली ना महंदी रचाई है बिच्छिया भी नहीं पाऊं में बिखरे से बाल है लगती थी कितनी प्यारी अब ये कैसा हाल है कुम कुम के बिना सोना सा लगता है शिंगा कुम कुम के बिना सोना सा लगता है शिंगा दीपावली पे क्यों ना आए पापाब की बार दीपावली पे क्यों ना आए पापाब की बार बेटा थोड़ी देर के लिए बाहर खेलने के लिए जाता है और अपने मित्रों के पिटाउं द्वारा लाई हुए उपहारों को देखता है और घर पापी साकर देखी अपनी माँ से क्या कहता है किसी के पापा उसको नए कपड़े लाई है मिठाईयां और सात में पटा के लाई है वो भी तो नए शूज पहन खेलने आया वो भी तो नए जूते पहन खेलने आया पापा पापा कहे के सबने मुझे को चिडाया अब तो बतादो क्यों ना हसू आंगन घरद्वा दीपावली पे क्यों ना एपापाब की बार बेटा लगतार अपनी मा से प्रिशन कर रहा है और मा उसके प्रिशन का कोई उत्तर नहीं देती बेटा अपनी मा से रूट जाता है, खीट जाता है और उसके दोनों हातों को पगड़ कर जब जोड़ता है और अपनी मा का ध्यान अपनी और आकरशित करना चाहता है और सुनिएगा बेटा अपनी मां से क्या कहता है दो दिन हुए है तूने कहानी न सुनाई हर बार की तरहाना तूने खीर बनाई आने दो पापा से मैं सारी बात कहूंगा तुमसे न बोलूँगा न तुम्हारी मैं सुनूँगा ऐसा क्या हुआ की बताने से है इंकार दीपावली पे क्यों न आए पापा अब की बार और विडंबना देखिए पूछी रहा था बेटा जिस पिता के लिए जुडने लगे थी लकडियां उसकी चिता के लिए पूछी रहा था बेटा जिस पिता के लिए जुडने लगे थी लकडियां उसकी चिता के लिए पूछते पूछते वे हो गया निराश जिस वक्त आंगन में आई उसके पिता की लाश बेटा थोड़ी देर उस लाश को देखता है फिर अपनी मा को देखता है गीत का अंतिम बंद और देखी वे आठ साल का लड़का अपनी मा को क्या परकिस्तर देता है मत हो उदास मा मुझे जवाब मिल गया मकसद मिला जीने का ख्वाब मिल गया पापा का जो काम रह गया है अधूरा लड़कर के देश के लिए करूँगा मैं पूरा आशीर वाज दो मुकाम पूरा हो इस बार बयान टीवी को लाइक करे, शेयर करे, सब्सक्राइब करे और घंटी का बटन दवाना नै भोले दलित साहिते की आवाज बयान 18